नमस्कार मैं अर्गिस मनसूरी स्वागत करती हूँ आप सभी का नेक्स नाइन लाइफ पर जैसा कि आप सभी को पता है आरेन खान को जब से हिरासत में लिया गया जब से उन्हें जेल हुई है तब से बहुत सारी सेलिबिटी जब वॉलिवूड के जो उनके सपोर्ट में नज़र आ रहे हैं तो से पहले बात करना चाहेंगी सल्मान खान के बारे में सल्मान खान को जैसे ही पता चलता है कि आरेन खान को हिरासत में ले लिया गया ड्रक्स मामले में तुरंध ही वो चले जाते हैं मन्नत और शारु खान के घर पहुचकर उन्हें होसला देने की कोशिश करते हैं और आपको बता दे रितिक रोशन भी उनके सपोर्ट में हाने की कोशिश कर रहा है लेकिन आपको बता दे हिंदी फिल्मों के डिरेक्टर के बारे में कि उन्होंने ऐसे टिपडी कर दिये जो सबी के लिए बहुत ज्यादा अश्यारे जनक है जी हम इस वक्त बात कर रहे हैं हंसल महता ने कुछ ऐसा कह दिया हंसल महता ने बोला है क साफी हमने ऐसे कंट्री सदेंखिएं जहाँ पर ड्रक्स लेने के लिए इतना मनायी है आराम से कोई भी रेलेता हैं ऌता होता हैं कि अब ड्रक्स को हमारे भारत में भी लीगल कर देना चाहिए उनकी इस ट्वीट से सभी जगा बहुत ज़दा हंगावा मत चुका है शायद उन्होंने इस जो ट्वीट किया है जब ट्वीट करने से पहलो उन्होंने शायद कुछ सोचा नहीं था जो उन्होंने ऐसे ही कर दे लेकिन उनके इस ट्वीट ने सभी में बहुत ज़दा तहलका और बवाल मचा कर रख दिया और सभी लोग इनको बोल रहे हैं कि आपने भी बहुत ज़दा गलत बोला है जिस तरीके से नशे पे पावंदी लगाई गई है और नशे की वज़दे से बहुत सारे जो बच्चे हैं जो टीनेजर्स हैं बहुत ज़दा लट उन्हें लग जाते हैं बहुत ज़दा गलत काम कर देते इसकी वज़दे से यहाँ पर ड्रक्स लेने के लिए मनाई की गई लेकिन उन्हें जब बोला कि लीगल कर देना चाहिए उन्हें बहुत ज़दा ट्रोल भी किया जा रहा है